विलकम टू गियर नोली चैनल आज मैं आपको इस वीडियो में ले करें हूँ कि डिजीटल थर्मामीटर में अपना Celsius से Fahrenheit में कैसे चेंज करें या फिर Fahrenheit से Celsius में कैसे चेंज करें जैसे कि हमें से बहुत सारे फैमिली में प्रॉल्लम होती है की जब हम ये किसी का temperature measure करना होता है तो या फिर थर्मामीटर कभी Celsius में बताता है और कभी-कभी Fahrenheit में बताता है तो हम चाहे हमारी उपर हम किसमें भी देख सकते या फिर हमें Fahrenheit में देख सकते है या फिर Celsius में तो human body temperature को measure करने के लिए सबसे best है Fahrenheit में तो चलिए देखते हैं यह सबसे पहले हमेंसे बाल करना क्या यह देख सकते हैं कि अभी Japan c сам में data your इंडियर मे तो हम में human body temperature सब्सक्राइट में तो इजली गाओ देख सकते हैं कि हमारा पावर ओन ऐसे प्रेस करें रहे जाना है जैसे आप देखें ऐसे आया अब यहां पर फैरन हीट में हो गया हमें इसी पावर की को लॉंग प्रेस कर रहें रहेंगे तरह पर टेमपरिचर चेंज हो जाएगा यहां फिर फैरन हीट से जैसे कि आपने नोटिस किया होगा पहले से अब फैरन हीट में हो गया अब यह से फ़िर से इसे चेंज हो गया और वह में पॉवर आफ करना ओगा फिर पावर की को लॉंग प्रेस करेंगे तुर वह जाएगे हो जाएगा अब जैसे आप देख सकते हैं तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए ठैंक यू